लेकिन अगर ज्यादा फैट बढ़ने की वज़े से यही डिम्पल्स हमारे पेट पर दिखाए देते हैं तो ना ही तो हम कोई अच्छी सी साड़ी पहन पाते हैं और ना ही लेहंगे कैरी कर पाते हैं पुर्शों के लिए प्रॉब्लम बहुत ज्यादा तब बढ़ जाती है जब उनकी तोन बहार निकलने लगती है और उन्हें सब मोटा मोटा कहकर संबोधित करने लगते हैं इसलिए अगर आपकी बैली पर या फिर स्टमक पर बहुत ही ज्यादा फैट एखटा हो गया है और आपको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है तो आज मेरी ये वीडियो जरूर देखिए आज मैं आपको बताने बाली हूँ स्टमक दिंपल को हटाने के कुछ आसान से तरीके दोस्तो हमारी बाड़ी पर ज्यादा से ज्यादा चर्बी या फिर फैट तब जमता है जब हम बिल्कुल भी वर्काउट नहीं करते हैं और बहुत ही ज्यादा जंग फूट का सेवन करते हैं इसलिए सबसे पहले आपको अपनी डाइट को कंट्रोल करने की ज़रुवत है ताकि आप अंदरूनी करीके से भी थोड़ा बहुत परयास करें और अपनी बोडी पर एकसेस फैट को जमा ना होने दें अगर आपके स्टमक पर बहुत ज्यादा फैट जमा है तो आप शुगर और कॉफी को कंबाइट करके इसके अंदर एलोवरा जेल मिलाकर या फिर ओलिव ओयर मिलाकर एक स्क्रब तयार करिए और इसी स्क्रब से अपने पेट पर सर्किलर मोशन में स्क्रबिक करिए ऐसा करने से दोड़ो ही चीज़ों की गर्माहट आपके शरीर के अंदर तक जाएगी जिसकी वज़े से सैलुलाइट पिखलना शुरू होगा और इसकी वज़े से आपको काफी पसीने भी आएंगे जिसकी वज़े से अगर आप इस प्रोसेस को निरंतर करते हैं तो यह आपके बैली फैट को घटाने के लिए काफी अच्छा उप्शन है आप चाहें तो यही प्रोसीजर आप अपल साइडर विनेगर के साथ भी कर सकते हैं ज्यादा से ज्यादा पाने पीना आपके लिए बहुत ज़रूरी है ऐसी चीजों का सेवन करें जिनके अंदर फाइबर ज्यादा हो अपनी जबान पर थोड़ा सा कंट्रोल करके अपने टेस्ट को एक साइड रग दीजे और ऐसी चीजों का इस्तेमाल करें जिनके अंदर फाइबर ज्यादा हो क्योंकि अगर आप टेस्ट के बीचे भागेंगे तो आपका सेलिलर्ट कभी भी पिगहलने वाला नहीं है इसलिए दोस्तों इन सारी चीजों पर ध्यान देना आपके लिए बहुत जरूरी है आप चाहें तो अपनी बोडी के फैट को बर्न करने के लिए अपने पेट पर सर्कुलर मोशन में मसाज़ भी कर सकते हैं ऐसा करने से आपको काफी फायदा महसूस होगा तो दोस्तों इन सारे तरीकों को याद रखिए और जरूर एक्सिक्यूट करिए ताकि आपके पेट से बेकार के फैट के डिमपल्स हट सकें मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए